Everyone, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, फिर से आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। एक्चुअली अभी जो हम लोग डेली बेसिस पे टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं एंड जो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस किया जा रहा है एंड आप लोगों के डिमांड के अकॉर्डिंग भी मैं टॉपिक ला रही हूँ, ठीक है। जैसे कि आज का टॉपिक जो है वो भी रिलायबिलिटी के साथ रिलेटेड होगा। तो फ्रेंड्स, हम लोग NTA-UGC NET and SET exam के लिए प्रिपरेशन करते हैं। हम लोग का सब्जेक्ट है एडुकेशन। हम यहाँ पे भी पढ़ते हैं, अनअकैडमी पे भी पढ़ते हैं। ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप का नाम है, ये नाम सर्च करके आप ग्रुप ज्वाइन करना। मेरा क्लास का जो भी इंपॉर्टेंट लिंक होता है मैं इसी ग्रुप में दे देती हूँ, ठीक है। तो कल जो मैंने एक रिलायबिलिटी से रिलेटेड वीडियो दिया था, टाइप्स ऑफ रिलायबिलिटी, अगर आपको देखना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। तो उसमें प्रज्वाल ने एक कमेंट किया था कि उनको कुडर रिसर्चन समझ में नहीं आती है, ये बोला है। कल जो हम लोगों ने डिस्कस किया था उसमें हम लोगों ने डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिलायबिलिटी के बारे में डिस्कस किया था। तो कुडर रिसर्चन होता है रिलायबिलिटी कोफिशिएंट के साथ रिलेटेड, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि क्या-क्या different different coefficient of reliability है, मतलब रिलायबिलिटी कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन से रिलेटेड क्या-क्या डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स है उनके बारे में डिस्कस करेंगे थोड़ा, ठीक है। तो फिर एंड उसके बाद बाकी जो, जो जो डिमांड है आप लोगों का उसी हिसाब से वीडियो लाया जाएगा। अच्छा, तो आज का टॉपिक है reliability correlation, reliability coefficient of correlation. तो देखो, कोफिशिएंट का मीनिंग होता है, कोफिशिएंट जब आ जाते हैं ना तो मैथमेटिकल फॉर्मूला आ जाते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे रिलायबिलिटी का मीनिंग क्या है, रिलायबिलिटी का मीनिंग होता है कंसिस्टेंसी। कल हम लोगों ने पढ़ा था कंसिस्टेंसी मतलब जैसे कि एंड रिलायबिलिटी मेजर करने के लिए आपके पास दो सेट ऑफ स्कोर होना ज़रूरी है, ठीक है। मानो कि एक बार आपने टेस्ट ले लिया स्टूडेंट का तो हर एक स्टूडेंट का स्कोर आपके पास है, सेकेंड टाइम फिर से ले लिया, फिर से आपके उन बच्चों का स्कोर आपके पास है, तो ये एक सेट ऑफ स्कोर हो गया, ये एक सेट ऑफ स्कोर हो गया। फिर इन सेट ऑफ स्कोर के बीच हम कंपेयर करते हैं, है ना, ऐसा किया जाता है रिलायबिलिटी में। कल हम लोगों ने पढ़ा था वो टेस्ट रिटेस्ट रिलायबिलिटी में भी ऐसा होता है, इक्विवेलेंट फॉर्म रिलायबिलिटी जो पैरेलल फॉर्म रिलायबिलिटी होता है उसमें भी ऐसा होता है। आ, लेकिन जो इंटरनल कंसिस्टेंसी रिलायबिलिटी होती है ना, इंटरनल कंसिस्टेंसी कब यूज़ करते हैं, जब हम टेस्ट एक ही बार लेते हैं। तो टेस्ट अगर एक ही बार लेते हैं तो उनमें से दो सेट हमें कैसे मिलेगा, तो टेस्ट आइटम्स को दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं हम लोग, ठीक है। मतलब जैसे कि अगर 50 क्वेश्चंस है आपके क्वेश्चन पेपर में, टोटल 50 क्वेश्चंस है, तो 1 से लेके 25 क्वेश्चन एक सेट में रहेगा एंड 26 से लेके 50 तक अदर सेट में रहेगा। फिर हम क्या करेंगे, हर एक स्टूडेंट का मार्क्स हम देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 1 से लेके क्वेश्चन नंबर 25 तक उन्होंने कितना स्कोर किया एंड क्वेश्चन नंबर 26 से लेके क्वेश्चन नंबर 50 तक उनका स्कोर कितना है, फिर उनमें रिलायबिलिटी देखा जाता है, ठीक है। तो <clears throat> इंटरनल कंसिस्टेंसी से रिलेटेड है आपका Kuder Richardson-20, Kuder Richardson-21, ये सब कुछ, ठीक है। चलो आज वो हम डिस्कस करते हैं। तो देखो रिलायबिलिटी कोफिशिएंट में एक और एक पॉइंट है जो कि एग्जाम में आते हैं कि उनका वैल्यू पूछा जाता है, इस बार भी एग्जाम में आ चुका है। तो reliability coefficient can never be negative, ठीक है, ये कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है। इनका वैल्यू जीरो से वन तक जाएगा। हमें ये पता है कि जो कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है, हम लोगों ने पहले भी बहुत बार पढ़ा है कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन के बारे में। अगर आपको नहीं आता है या फिर भूल चुके हो तो फिर उससे रिलेटेड भी क्लास लाएंगे बाद में। अब सुनो, जो कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन होता है उनका वैल्यू माइनस वन से प्लस वन के बीच कुछ भी वैल्यू मिल सकता है कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन का, ठीक है। लेकिन रिलायबिलिटी कोफिशिएंट का वैल्यू कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, तो इसीलिए यहाँ पे नेगेटिव वैल्यू नहीं आएगा। रिलायबिलिटी कोफिशिएंट में वैल्यू जीरो से काउंट होगा, जीरो से वन तक कोई भी वैल्यू मिल सकता है, जीरो भी मिल सकता है, वन भी मिल सकता है, नहीं तो जीरो से वन के बीच जितने भी पॉइंट वैल्यू है कुछ भी मिल सकता है, ठीक है। ये होता है रिलायबिलिटी। क्यों नेगेटिव नहीं हो सकता है? क्योंकि रिलायबिलिटी क्या डिनोट करते हैं, रिलायबिलिटी कंसिस्टेंसी देखते हैं, मतलब ये कोरिलेशन खुद के साथ ही देखते हैं, खुद के साथ जो कोरिलेशन है। जैसे कि test retest, test test retest में हम क्या करते हैं, एक बार टेस्ट ले लिया, सेकेंड टाइम फिर से सेम टेस्ट रिपीट किया, तो अल्टीमेटली मीनिंग ऐसा हुआ ना कि फर्स्ट टेस्ट में जितना मिला सेकेंड टेस्ट में भी, सेकेंड टाइम में भी उतना ही मिल रहा है कि नहीं, मतलब टेस्ट तो सेम ही रहा ना, ठीक है। और फिर पैरेलल फॉर्म, पैरेलल फॉर्म में हम क्या करते हैं, सिर्फ क्वेश्चंस अलग-अलग होते हैं लेकिन बाकी सब कुछ तो सेम रखा जाता है, ठीक है। एंड फिर फर्स्ट टेस्ट में कितना मिला, सेकेंड टेस्ट में कितना मिला, सिमिलर टाइप का मार्क्स मिल रहा है कि नहीं, मतलब अल्टीमेटली हम ये करते हैं कि एक टेस्ट को टेस्ट के खुद के साथ ही उनका कोरिलेशन देखा जाता है, ठीक है। तो इसीलिए ये नेगेटिव नहीं हो सकता है। तो रिलायबिलिटी कोफिशिएंट का वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होगा। एंड रिलायबिलिटी कोफिशिएंट क्या मेजर करते हैं कि कितना स्ट्रॉन्ग रिलेशन है, मतलब कितना ज़्यादा कंसिस्टेंट रिजल्ट हमें मिल रहा है। अगर रोल नंबर वन को फर्स्ट टेस्ट में एट्टी मिला तो क्या उनको सेकेंड टाइम टेस्ट लेने पर भी क्या एग्जैक्टली एट्टी मिल रहा है, या फिर सेवेंटी नाइन मिल रहा है, या फिर एटी वन मिल रहा है, या फिर एटी फाइव में, ठीक है। मतलब कितना ज़्यादा कंसिस्टेंट है, क्या सेम मिल रहा है, या फिर अगर डिफरेंस मिल रहा है तो कितना वेरी कर रहा है, ठीक है। तो वो रिलायबिलिटी कोफिशिएंट उसी को मेज़र करते हैं, ठीक है। जितना ज़्यादा कंसिस्टेंसी, जितना ज़्यादा कंसिस्टेंसी मतलब जितना ज़्यादा कोरिलेटेड होगा उतना ही प्लस वन के साइड वैल्यू मिलेगा हमें। कोफिशिएंट का जो वैल्यू है ना वो प्लस वन के आसपास मिलेगा। मानो कि पॉइंट नाइन जीरो मिल गया, पॉइंट एट फाइव मिला, ऐसे करके मिलेगा। इसका मीनिंग क्या है कि हाईली कोरिलेटेड है, मतलब दोनों फर्स्ट टाइम जितना मिला सेकेंड टाइम भी ऑलमोस्ट उतना ही मिल रहा है, ठीक है। एंड अगर बहुत डिफरेंस होगा, फर्स्ट टेस्ट में मानो कि एट्टी मिला, सेकेंड टेस्ट में मानो कि थर्टी मिला, ठीक है, ऐसा बहुत डिफरेंस होने पे वो तो हम रिलायबल ही नहीं मानेंगे एंड तब रिलायबिलिटी कोफिशिएंट का वैल्यू भी बहुत कम आएगा, ठीक है, ऐसे करके। तो रिलायबिलिटी कोफिशिएंट जो होते हैं ना, ये हमें बताते हैं कि दोनों सेट ऑफ स्कोर में कितना ज़्यादा डिफरेंस है, ठीक है, कि वेरिएबल वेरिएंस कितना है उन दोनों सेट ऑफ स्कोर में, क्या दोनों बार उन पर्टिकुलर स्टूडेंट को सेम ही मिल रहा है या फिर डिफरेंस है तो कितना है। तो ये तीनों ये हमें पता चलता है जब हम कोफिशिएंट का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, रिलायबिलिटी कोफिशिएंट का, ठीक है। होप कि यहाँ तक समझ में आ गया। तो ईजी लैंग्वेज में ये है कि रिलायबिलिटी का मीनिंग होता है कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी मतलब बार बार सेम रिजल्ट मिलना, ठीक है। और रिलायबिलिटी कोफिशिएंट मेज़र करते हैं कि दोनों बार क्या सेम सेम मार्क्स मिल रहा है या फिर अगर डिफरेंस है तो कितना डिफरेंस है, ठीक है, उसको मेज़र करते हैं coefficient, reliability coefficient. And reliability coefficient का वैल्यू अगर एग्जैक्ट वन हो जाएगा तो हमें पता चल जाएगा कि बहुत ज़्यादा कोरिलेटेड है दोनों टेस्ट, ठीक है, ऑलमोस्ट मतलब सेम मार्क्स मिला है, ऑलमोस्ट बहुत इक्वल मार्क्स मिला है, ऐसा करके। अगर जितना वन के पास होगा उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्ट्रांगली कोरिलेटेड माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं अभी थ्री टर्म हमें देखो, आज का क्लास सिर्फ कंसेप्चुअल क्लास है, ठीक है, कंसेप्ट लेने के लिए है। अभी हमें देखना है कि जैसे आप लोगों को ये जानना है कि के आर Kuder Richardson-20 कब यूज़ करते हैं, Kuder Richardson-21, मतलब ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ही कह सकते हो, मतलब ये इंटरनल कंसिस्टेंसी से रिलेटेड। इंटरनल कंसिस्टेंसी अगर आपको देखना है तो आपको कोई फॉर्मूला यूज़ करना होगा ना, ठीक है। तो फिर हम क्या करेंगे, या तो Kuder Richardson-20 यूज़ कर सकते हैं या तो Kuder Richardson-21 का फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो Cronbach Alpha यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से। नहीं तो split half method, sorry Spearman Brown formula use कर सकते हैं, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूला है, तो कौन कौन से टाइम में कौन सा फॉर्मूला हमें यूज़ करना चाहिए वो हम अभी डिस्कस करेंगे। Kuder Richardson-20 कब यूज़ करोगे, Kuder Richardson-21 का फॉर्मूला कब यूज़ करोगे, Cronbach Alpha कब यूज़ करोगे, ठीक है, और स्पीयरमैन ब्राउन प्रोफेसी फॉर्मूला कब यूज़ करोगे, ये सब कुछ आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, ओके। तो फिर Kuder Richardson-20, Kuder Richardson-20 जो है ना, ये Cronbach Alpha का ही एक स्पेशल केस कह सकते हो। अब Cronbach Alpha क्या है, Cronbach Alpha यूज़ करते हैं हम लोग इंटरनल कंसिस्टेंसी को मेज़र करने के लिए। जब आपका, आपको अगर ऐसा है कि आपने जो टेस्ट लिया बच्चों का, ठीक है, मानो कि वो एमसीक्यू टाइप का टेस्ट है, ठीक है, एमसीक्यू टाइप के टेस्ट है, तो उस, उसमें उन टेस्ट के रिलायबिलिटी को मेज़र करने के लिए हम Cronbach Alpha यूज़ करते हैं, ठीक है, Cronbach Alpha यूज़ करेंगे अगर हमें मल्टीपल मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन टाइप के, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन टाइप के अगर क्वेश्चन आइटम्स है, ठीक है, जैसे हम लोग का जो नेट का एग्ज़ाम है, है ना, उसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस थे, तो उस टाइप का अगर क्वेश्चन है, उस टाइप का टेस्ट है, तो उनमें रिलायबिलिटी कोफिशिएंट मेजर करने के लिए हम Cronbach Alpha का फॉर्मूला यूज़ करेंगे। आज हम फॉर्मूला नहीं देखेंगे, सिर्फ कंसेप्ट लेंगे, ठीक है, तो फॉर्मूला यूज़ करेंगे। एंड उसके बाद के आर ट्वेंटी मतलब Cronbach alpha Kuder Richardson twenty, Kuder Richardson twenty कब यूज़ करेंगे? तो देखो, ये Cronbach Alpha का ही एक स्पेशल केस हम कह सकते हैं, क्योंकि ये हम तब यूज़ करते हैं जब हमें मानो कि जो भी आ, ये जो जो हम लोग का टेस्ट है उसमें अगर राइट रॉन्ग वाला ऑप्शन है, ठीक है, राइट रॉन्ग वाला जो ऑप्शन है वैसा अगर है तो हम उसमें Kuder Richardson twenty use करेंगे। मतलब एंड अगर हमें डिफ़िकल्टी लेवल जो है क्वेश्चन का डिफ़िकल्टी लेवल, आपके क्वेश्चन पेपर में जितने क्वेश्चंस हैं, ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर हो सकता है क्वेश्चन नंबर वन बहुत इजी है, क्वेश्चन नंबर टू बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, क्वेश्चन नंबर थ्री हो सकता है एवरेज है। मतलब आपके क्वेश्चन पेपर में जितने भी क्वेश्चंस है अगर उनके डिफ़िकल्टी लेवल अलग अलग है, कोई कोई क्वेश्चन बहुत इजी है, कोई कोई क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट है, इस टाइप का अगर है तब भी हम क्रॉन Kuder Richardson twenty use करेंगे। Kuder Richardson twenty का डेफिनेट फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा आपको फिर, ठीक है। And also Kuder Richardson twenty should be used only if there is a correct answer for each question. हम तब यूज़ करेंगे जो आपके क्वेश्चन है, हर एक क्वेश्चन का एक ही करेक्ट आंसर है, ठीक है, हर एक क्वेश्चन का एक ही करेक्ट आंसर है तब यूज़ करेंगे। एंड अगर आपके क्वेश्चन पेपर में जितने क्वेश्चंस है हर एक क्वेश्चन का डिफ़िकल्टी लेवल अलग अलग है, मतलब ऐसा नहीं है कि पूरा क्वेश्चन जितने भी क्वेश्चन है सब इजी लेवल के क्वेश्चन है, या फिर जितने भी क्वेश्चन है सब डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है, या फिर एक एवरेज पेपर है, ऐसा नहीं है। कोई कोई क्वेश्चन ईजी है, कोई कोई डिफ़िकल्ट है। अगर ऐसा मिक्स्ड होगा डिफ़िकल्टी लेवल तो फिर हम Kuder Richardson twenty use करेंगे, ठीक है। एंड Kuder Richardson twenty one क्या है, Kuder Richardson twenty one क्या है, तो यहाँ पे लिखा है कि Kuder Richardson twenty one is a simplified version of K R twenty. मतलब के आर ट्वेंटी का सिंप्लीफाइड वर्जन, मतलब के आर ट्वेंटी से अच्छा माना जाता है के आर ट्वेंटी वन को। एंड के आर ट्वेंटी हम कब यूज़ करेंगे, अगर आपको इस तरीके से क्वेश्चन दिया होगा, देखो पहले ना टू थाउजेंड एटीन सेवनटीन इनमें उस टाइम इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते थे, अभी थ्री फोर इयर्स नहीं आ रहे हैं, फिर भी एक बार देख लेना अच्छा होगा आप लोगों के लिए, ठीक है। तो के आर ट्वेंटी वन कब यूज़ करेंगे, जब आपके, आपको आपके जो क्वेश्चन पेपर है उनमें जितने भी क्वेश्चंस है अगर उन सबका डिफ़िकल्टी लेवल सेम ही है, मानो कि क्वेश्चन नंबर वन भी इजी क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू भी इजी है, थर्ड क्वेश्चन भी इजी है, मतलब अल्टीमेटली वो जितने भी क्वेश्चंस वहाँ पे है उस टेस्ट में हर एक क्वेश्चन ईजी क्वेश्चन है, या फिर हर एक क्वेश्चन एक डिफिकल्ट क्वेश्चन है, या फिर हर एक क्वेश्चन एवरेज क्वेश्चन है, मतलब आपके क्वेश्चन पेपर में जितने भी क्वेश्चन आइटम है, जितने भी क्वेश्चंस है, हर एक क्वेश्चन का डिफिकल्टी लेवल अगर ऑलमोस्ट सेम होते हैं, सिमिलर टाइप के क्वेश्चन है, तब हम क्या करेंगे, के आर ट्वेंटी का फॉर्मूला यूज़ करेंगे, ठीक है। एंड तो फिर हमें क्या समझ में आया कि अगर हमें एम सी क्यू टाइप के क्वेश्चन, अगर हम लोग के क्वेश्चन पेपर में एम सी क्यू टाइप के क्वेश्चन है तो हम Cronbach Alpha यूज़ कर सकते हैं। अगर ऐसा है कि हर एक क्वेश्चन का डिफ़िकल्टी लेवल अलग-अलग है एंड हर एक क्वेश्चन के लिए एक ही करेक्ट आंसर है, तो फिर हम Cronbach Alpha यूज़ करने से ज़्यादा अच्छा कौन सा होगा, Cronbach Kuder Richardson twenty, Kuder Richardson twenty का फॉर्मूला यूज़ करेंगे, ठीक है। एंड अगर हम लोगों के क्वेश्चंस ऐसे है कि हर एक क्वेश्चन का डिफ़िकल्टी लेवल सेम है, ठीक है, तब हम Kuder Richardson twenty one use करेंगे। इन सब के लिए अलग-अलग फॉर्मूला है, हम फॉर्मूला अलग क्लास में देखेंगे। अब आप देखो ये क्वेश्चन आ चुका है टू थाउजेंड सेवनटीन या एटीन, एटीन हो सकता है ये क्वेश्चन आया है। तो इसमें पूछा गया है, देखो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, लेकिन आपको कंडीशन क्या है कि जितने भी क्वेश्चंस है ना, the difficulty value of items vary in a narrow range, मतलब जितने भी आइटम्स मतलब क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चंस है उनके डिफ़िकल्टी लेवल बहुत कम रेंज में वेरी कर रहे हैं। मतलब क्या है, मतलब डिफ़िकल्टी लेवल जितने भी क्वेश्चंस है सबका डिफ़िकल्टी लेवल ऑलमोस्ट इक्वल है। अगर एक क्वेश्चन इजी है तो इसका मीनिंग है कि जितने भी क्वेश्चन है वहाँ पे सब इजी ही क्वेश्चन है, ठीक है, ऐसा है। तो हम लोगों ने अभी पढ़ा कि अगर डिफ़िकल्टी लेवल सेम रहेगा तो हम के आर ट्वेंटी वन के फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो ये जो फॉर्मूला है बाद में हम डिस्कस करेंगे फॉर्मूला क्या है, लेकिन यहाँ पे हम क्या करेंगे, के आर ट्वेंटी वन का फॉर्मूला यूज़ करके इसका वैल्यू निकालेंगे, जो कि आंसर होगा पॉइंट एट सिक्स, ठीक है। एंड देखो पॉइंट एट सिक्स तो वन के बहुत पास है, मतलब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो टेस्ट है ना वो टेस्ट इज़ हाईली रिलायबल, ये ऐसे हम कह सकते हैं, ठीक है। होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं इस टाइप का क्वेश्चन आपके आते हैं, ये क्वेश्चन भी सेम क्वेश्चन पेपर में आया था। तो यहाँ पे क्या दिया देखो, आपका जो टेस्ट है, आपका जो टेस्ट है उस टेस्ट में ट्वेंटी आइटम्स है, ट्वेंटी क्वेश्चन है मतलब। उसके बाद एंड ट्वेंटी क्वेश्चन जब था ना उनका रिलायबिलिटी था पॉइंट सिक्स जीरो, ठीक है। उसके बाद क्या किया, ट्वेंटी क्वेश्चंस के साथ एट्टी क्वेश्चंस ऐड किया गया, मतलब पहले आपके क्वेश्चंस ट्वेंटी क्वेश्चंस थे, क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक आपने लिया था, उसके बाद और एट्टी क्वेश्चंस ऐड किया गया, अब टोटल क्वेश्चंस हंड्रेड हो गया, ठीक है। एंड हम जानते हैं कि अगर, अच्छा आप लोग मुझे बताओ, ये एक क्वेश्चन रहा आप लोगों के लिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, अगर नहीं आता है तो नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कर लेंगे कि जब नंबर ऑफ आइटम्स हम बढ़ाते हैं, जैसे कि अभी पहले ट्वेंटी क्वेश्चंस था, उसके बाद उसके साथ एट्टी क्वेश्चन ऐड किया गया, मतलब अब हंड्रेड क्वेश्चन हो गया, तो ये जो न्यू टेस्ट है तो इसका जो रिलायबिलिटी है वो बढ़ेगा या कम होगा, ये मुझे बताओ। ट्वेंटी आइटम्स होने से रिलायबिलिटी जितना था, अब आइटम नंबर बढ़ा देने से रिलायबिलिटी बढ़ जाता है या कम हो जाते हैं, क्यों हो जाते हैं, वो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। अगर समझ में नहीं आ रहा या फिर नहीं पता तो नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो फिर यहाँ पे इस टाइप का क्वेश्चंस कैसे करेंगे, मतलब जब यहाँ पे आपका length of the test, length of the question paper change किया गया, length of the question paper length change किया गया, मतलब पहले आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस थे, अभी हंड्रेड क्वेश्चंस बन गए, ठीक है। जब लेंथ चेंज किया जाएगा तो फिर उनके रिलायबिलिटी कोफिशिएंट फाइंड आउट करने के लिए हम Spearman Brown prophecy formula use करेंगे। इनका भी डेफिनेट फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला आज नहीं देखेंगे, आज हम कंडीशंस देख रहे हैं। तो स्पीयरमैन ब्राउन प्रोफेसी फॉर्मूला कब यूज़ करेंगे? It is used when we are to find out the reliability coefficient after changing the length of the test. अगर आपका क्वेश्चन इस तरीके का है कि क्वेश्चन नंबर पहले जितने क्वेश्चंस थे उसमें से या तो कम किया गया या तो बढ़ाया गया, मतलब आपका length of the question change किया गया, ठीक है, तो फिर हम Spearman Brown prophecy formula use करके जो न्यू टेस्ट है, न्यू टेस्ट अभी जिसमें हंड्रेड क्वेश्चन आ चुका था, है ना, जो न्यू टेस्ट है उनका रिलायबिलिटी, मतलब दोनों टेस्ट का रिलायबिलिटी कोफिशिएंट फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। जब टेस्ट आइटम बढ़ाया गया तो वो टेस्ट कितना ज़्यादा रिलायबल है और पहले कब कितना था रिलायबल, उसके साथ कंपेयर हम कर सकते हैं फिर, ठीक है। तो होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो आज हम लोगों ने पढ़ा Cronbach alpha. Cronbach alpha तब यूज़ करेंगे जब एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस है, आपके क्वेश्चन पेपर में एमसीक्यू टाइप ऑफ क्वेश्चन दिया है, तब Cronbach Alpha यूज़ करके हम रिलायबिलिटी कोफिशिएंट फाइंड आउट करेंगे, वो टेस्ट कितना रिलायबल है वो देखेंगे। अगर उसमें मानो कि एक ही करेक्ट आंसर है, रिस्पॉन्स है एंड डिफिकल्टी लेवल सबका अलग-अलग है, इस तरीके का अगर कंडीशन दिया जाएगा तो हम Cronbach alpha sorry Kuder Richardson twenty use करते हैं। एंड अगर ऐसे दिया है कि आपके जितने भी क्वेश्चन है सबका डिफिकल्टी लेवल नियरली इक्वल है, तो फिर हम Kuder Richardson twenty one use करेंगे। एंड अगर आपको दिया है कि आपका टेस्ट लेंथ जो है वो चेंज किया गया, पहले जितने क्वेश्चंस थे उनमें और क्वेश्चंस ऐड कर दिया गया, इस टाइप का क्वेश्चन होगा तो हम Spearman Brown prophecy formula use करके वो जो न्यू टेस्ट है उनका रिलायबिलिटी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो होप कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट जुनेद ने कल और एक मैचेस दिया था, इसमें जो हम लोगों ने कल Parametric Non-parametric पढ़ लिया था, ये इनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप लोग देख लेना। यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया था कि normal probability curve, skewness, positively skewed, negatively skewed, ये सब के बारे में पढ़ना है। इससे रिलेटेड भी एक क्लास जल्दी लाऊंगी मैं। एंड उसके साथ साथ रूपांजलि ने टाइप्स ऑफ रिलायबिलिटी के वीडियोस के नीचे कमेंट किया था कि Mix method design, research design पढ़ना है तो ये भी क्लास में ज़रूर लाऊंगी, ठीक है। एक दो दिन के अंदर, आज या कल के अंदर अंदर ये दोनों क्लास में लाऊंगी। ओके, फिर वीडियो कैसा लगा लाइक कर देना, शेयर करना अपने फ्रेंड लोगों के साथ, कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, तभी तो वीडियो लाने के लिए मन होगा ना। तो फिर ये फ्री क्लासेस है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म में, ये ऑलरेडी हम लोगों ने कर लिया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी है, आप रिकॉर्डेड वीडियो देख सकते हो। एंड बाकी कल है ट्वेल्व मार्च, ट्वेल्व मार्च कल है इवनिंग सेवन पी एम पे, ये भी एक फ्री क्लास है, इसमें हम डिस्कस करेंगे इस बार जो क्वेश्चन पेपर आया था एडुकेशन का, ठीक है, तो वो उसमें क्या क्या किस टाइप का क्वेश्चंस पूछा गया था वो डिस्कस करेंगे कल इवनिंग सेवन पी एम पे। ये डेढ़ घंटे का क्लास होगा एंड इस, इसमें ज्वाइन करने के लिए कोड है ANUKAMPA, मेरा नाम, ठीक है, ANUKAMPA कोड से आप क्लास ज्वाइन कर सकते हो अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म में। और ये भी सब कुछ फ्री क्लासेस है, fifteen, seventeen, nineteen, twenty one, twenty three March, then twenty five, twenty eight, twenty nine, thirty, ठीक है। तो हर एक क्लास ज्वाइन करना इवनिंग सेवन पी एम पे। और ये जो बुक है यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट सेट के question paper, previous year question paper with answer key and difficult difficult questions के हिंट मैंने दे, दे के रखा है। ये आप किसी भी एग्ज़ाम के प्रिपरेशन के लिए ले सकते हो, एम सी क्यू के तरह ये क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस कर सकते हो, अमेजोन पे आपको मिलेगा, ठीक है, देख लेना। एंड, uh, ये है कि क्योंकि नेट एंड सेट का, uh, सिलेबस तो सेम ही है, तो इसीलिए आप एम सी क्यू के तरह ये क्वेश्चन सॉल्व करोगे, आपका प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छा होगा। चलो फिर ठीक है, अ, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि क्लास आपको समझ में आया कि नहीं, ठीक है। एंड मिलते हैं हम लोग के नेक्स्ट वीडियो में। Thank you everyone.